Phyletic gradualism versus punctuated equilibrium. जब हम एवोल्यूशन की बात करते हैं तो एवोल्यूशन के मुतालिक दो स्कूल ऑफ थॉट्स हैं, एक फाइलेटिक ग्रेजुअलिज्म और कुछ लोग पंक्चुएटेड इक्विलिब्रियम थ्योरी के ऊपर बिलीव करते हैं। पहले हम देखते हैं कि फाइलेटिक ग्रेजुअलिज्म क्या है। इस थ्योरी के मुताबिक जो एवोल्यूशन है it is a continuous process, यानी जो एवोल्यूशन है वो ग्रेजुअली और कंटिन्यूसली चलती आ रही है। It bring small variation to a particular species, यानी वक्त के साथ साथ जो एक स्पीशीज है उसके अंदर तब्दीलियां आती रहती हैं, लेकिन ये तब्दीली आने का जो प्रोसेस है वो बहुत स्लो है। ये जो थ्योरी है ये थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन से मुताबिकत रखती है, क्योंकि जो थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन है उसके मुताबिक भी जो स्पीशीज के मेंबर्स हैं उनके अंदर वेरिएशन मौजूद होती है। उसके बाद इस थ्योरी के मुताबिक जो एवोल्यूशन का प्रोसेस है ये एक स्लो प्रोसेस है, लेकिन जब हम फोसल रिकॉर्ड की बात करते हैं तो ये जो थ्योरी है वो फोसल रिकॉर्ड के जरिए प्रूफ नहीं हो सकी, क्योंकि बहुत सारे गैप हैं। यानी इस थ्योरी के मुताबिक एक स्पीशीज आहिस्ता आहिस्ता तब्दीलियों के साथ नेक्स्ट स्पीशीज के अंदर कन्वर्ट हुई और इसके अंदर हजारों साल लगे। फॉर एग्जाम्पल अगर हम हॉर्सेस की बात करें तो इस स्लाइड के अंदर दिखाया गया है कि किस तरीके से एक स्मॉल साइज हॉर्स एक आज के मॉडर्न हॉर्स के अंदर कन्वर्ट हुआ और उसके जो नंबर ऑफ टोज थे पहले ज़्यादा थे, आज का जो मॉडर्न हॉर्स है उसके अंदर जो नंबर ऑफ टोज कम है। ये एक ग्रेजुअल प्रोसेस था और इसके अंदर तकरीबन 50 मिलियन ईयर्स लगे। अब ये जो हाइपोथेसिस है इसके मुताबिक जो एवोल्यूशन का प्रोसेस है ये ग्रेजुअल और एक स्लो प्रोसेस है और एक स्पीशीज के अंदर जो चेंजेस आती हैं वो आहिस्ता आहिस्ता अक्यूमुलेट होती रहती हैं और एक लंबे अरसे के बाद जब उसके अंदर इतनी ज़्यादा चेंजेस आ जाएं कि वो पहले स्पीशीज से बिल्कुल डिफरेंट हो जाए तो अल्टीमेटली ये एक नई स्पीशीज के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। लेकिन जो इस थ्योरी के ओपोनेंट्स हैं उनका ये ख्याल है कि अगर हम ये मान लें कि ये एक ग्रेजुअल प्रोसेस है, आहिस्ता आहिस्ता एक स्पीशीज के अंदर तब्दीलियां आती रहती हैं और आहिस्ता आहिस्ता वक्त गुजरने के साथ तब्दीलियों के नतीजे में एक स्पीशीज अल्टीमेटली एक नई स्पीशीज के अंदर कन्वर्ट हो जाती है, तो फिर फोसल रिकॉर्ड से इस बात को साबित किया जा सकता है। लेकिन क्योंकि जो फोसल रिकॉर्ड है वो इनकम्प्लीट है और जो फोसल रिकॉर्ड है उसकी बेस के ऊपर ये साबित करना मुमकिन नहीं है, क्योंकि जो ऑपरेट्स हैं वो ये कहते हैं कि अगर एक स्पीशीज बहुत सारे मराहिल से गुजरने के बाद एक नई स्पीशीज के अंदर कन्वर्ट हुई तो there must be intermediate forms. Where are these intermediate forms? हमें इंटरमीडिएट फॉर्म्स नहीं मिलती। जबकि जो दूसरा कॉन्सेप्ट है वो Punctuated Equilibrium थ्योरी है। जो लोग Punctuated Equilibrium थ्योरी के ऊपर बिलीव करते हैं, इनके मुताबिक evolution is not a continuous process, it is fast at one time and slow at an other time. यानी जो एवोल्यूशन है वो हमेशा कांस्टेंट नहीं रही। कभी ऐसा हुआ कि जो एवोल्यूशन का जो प्रोसेस था वो बहुत तेज हुआ है, कभी ऐसा हुआ कि एवोल्यूशन का प्रोसेस बिल्कुल ना होने के बराबर था, और कभी ऐसा हुआ कि जो एवोल्यूशन का प्रोसेस था वो जीरो रहा। अब इसके मुताबिक it is caused by consistent and accumulative changes, यानी इसके अंदर ये जो प्रोसेस है इसके मुताबिक जो चेंजेस आई वो अक्यूमुलेट होती रही, और ये एक स्लो प्रोसेस नहीं था, ये एक तेज प्रोसेस था। शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के अंदर ये एवोल्यूशन हुई है। अगर इस स्लाइड के अंदर हम देखें तो यहाँ पे Phyletic Gradualism दिखाई गई है। इसके मुताबिक जो एवोल्यूशन है वो एक रेगुलर प्रोसेस है, वक्त के साथ साथ नई स्पीशीज आती रही हैं और इसके अंदर कहीं पे ब्रेक नहीं आया। जबकि जो Punctuated Equilibrium थ्योरी है इसके मुताबिक देखें कभी एवोल्यूशन तेज हुई, कभी एवोल्यूशन बिल्कुल स्टैटिक है और फिर एवोल्यूशन तेज हुई। जो लोग Punctuated Equilibrium के ऊपर बिलीव करते हैं उसकी एक एग्जांपल ट्राइलोबाइट्स की है। ट्राइलोबाइट्स के बारे में ख्याल किया जाता है कि बहुत कम अरसे के अंदर इनकी बहुत ज़्यादा वैरायटीज बनी और उसके बाद फिर अब इनके अंदर जो एवोल्यूशन का प्रोसेस है वो इतना ज़्यादा तेज़ नहीं रहा। इसका मतलब ये है कि जो एवोल्यूशन है कभी बहुत तेज़ हुई, कभी एवोल्यूशन बहुत स्लो हुई। तो ये दो डिफरेंट स्कूल ऑफ थॉट्स हैं। Phyletic Gradualism जिसका मतलब ये है कि जो एवोल्यूशन है वो एक स्लो और कंटिन्यूस प्रोसेस है, इसके नतीजे में with the passage of time through gradual changes one species is transform into another species. जबकि जो Punctuated Equilibrium है इसके मुताबिक जो एवोल्यूशन है ये एक कंटिन्यूस प्रोसेस नहीं है, एवोल्यूशन हमेशा कांस्टेंट नहीं रही, कभी एवोल्यूशन का प्रोसेस बहुत तेज हुआ है और कभी एवोल्यूशन बहुत स्लो हुई है।